Blogger blogging course के सेवंथ पार्ट में आप सभी का स्वागत है। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने ब्लॉग के लिए contact us, about us, disclaimer, privacy policy और terms and condition के पेजेस बना सकते हो। अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग गलत तरीके से बनाते हैं और उनको ये नहीं पता होता इन पेजेस को अपने ब्लॉग पे कहाँ लगाना है जिससे हमें Google AdSense का अप्रूवल जल्दी मिल जाए। और बहुत सारे लोग तो contact us page में अपना सिर्फ ईमेल डाल देते हैं, लेकिन contact us page में अगर आप जल्दी से एडसेंस का अप्रूवल चाहते हो तो वहां पे कॉन्टैक्ट का फॉर्म डालना पड़ता है, प्रॉपर इन पेजेस को मैनेज करना पड़ता है। तो इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कैसे इन पेजेस को स्टेप बाय स्टेप बनाना है ताकि आपको Google AdSense का अप्रूवल आसानी से मिल जाए। तो चलिए मैं आपको बताता हूं किस तरीके से इन पेजेस को बनाया जाता है। लेकिन जो लोग नए हैं उनको मैं एक चीज बता दूं, इन पेजेस को बनाना जरूरी इसलिए है, अगर आप अपने ब्लॉग पे Google AdSense का अप्रूवल लेना चाहते हो तो ये पेजेस आपके ब्लॉग पे होने चाहिए। इससे थोड़ा सा ब्लॉग जेन्युइन लगता है। गूगल ये सोचता है कि आपने सभी चीजें, अपनी terms and condition, अगर आपसे कोई कॉन्टैक्ट करना चाहता है, आपने अपने बारे में कौन हो, ये सभी चीजें डाली हुई हैं, तो वो आपको जेन्युइन समझता है, एडसेंस का अप्रूवल जल्दी मिल जाता है। तो गाइस सबसे पहला पेज जो हम अपने ब्लॉग के लिए बनाएंगे वो है contact us page. अब इस पेज को कैसे बनाना है, थोड़ा सा कोडिंग यूज करेंगे, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, आपका भाई है, जस्ट आपको कॉपी पेस्ट करना है, सारी चीजें मैं प्रोवाइड करूंगा, आपको एक जगह से उठाना है और जहां बताऊंगा वहां पेस्ट कर देना है, इतना सा काम करना है और contact us page चुटकियों में लग जाएगा। और जो पेज हम ये लगाएंगे contact us, आपसे अगर कोई कॉन्टैक्ट करना चाहेगा यहाँ पे फॉर्म भरेगा और आपके पास वो आपके मेल में मैसेज आ जाएगा। इससे गूगल की नज़रों में भी आपका ब्लॉग थोड़ा जेन्युइन लगेगा और आपको एडसेंस अप्रूवल मिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए बताता हूँ कैसे contact us page आपको अपने ब्लॉग पे लगाना है।
दोस्तों contact us page बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पेजेस पे क्लिक करना है। पेजेस पे क्लिक करने के बाद आपको न्यू पेज पर क्लिक करना है। जैसे ही आप न्यू पेज पे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे टाइटल डालना है, तो हम यहाँ पे टाइटल डाल देंगे contact us. हमने यहाँ पे contact us डाल दिया। अब यहाँ पे पेंसिल का जो बटन है यहाँ पे आपको H T M L view select कर लेना है। एच टी एम एल व्यू में जो भी कुछ यहाँ पे होगा उसको कंट्रोल ए करना है और डिलीट कर देना है। आपको video के डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram चैनल का लिंक मिलेगा, आपको उस लिंक पे जाना है और वहां से इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है जो कि contact us की है। यहाँ पे जो भी कोड आपको मिलेगा इसको कॉपी करना है, सारे को कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर देना है। अब एक चीज मैं यहाँ पे दोबारा बताता हूँ, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है एच टी एम एल व्यू। अगर कंपोज व्यू में आप यहाँ पे डाल दोगे तो ये काम नहीं करेगा, एच टी एम एल व्यू में इस कोडिंग को पेस्ट करना है। इसीलिए मैं दो बार बता रहा हूँ, बहुत लोग इसमें गलती करेंगे। यहाँ से एच टी एम एल व्यू को सेलेक्ट कर लें, इसके बाद आपको इसको पब्लिश करना है और उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ जो हमारा contact us page है वो बन चुका है। देखिए यहाँ पे फॉर्म आ चुका है और यहाँ पे किसी को भी हमसे कांटेक्ट करना होगा वो यहाँ पे नेम लिखेगा, अपना ईमेल डालेगा और जो भी मैसेज लिखना चाहता है, हमसे बात करना चाहता है वो लिखेगा, सेंड पे क्लिक कर देगा, हमारे मेल के ऊपर वो वाला मैसेज आ जाएगा। तो देखा कितना आसान है contact us page बनाना।
तो गाइज अब बात आती है about us page की। बहुत सारे लोग about us page को गलत डिजाइन करते हैं। इसमें देखो हम किसी टूल का यूज नहीं करेंगे, लेकिन मैं आपको प्रैक्टिकली ये बताऊंगा about us page में आपको क्या-क्या लिखना होता है, क्योंकि लोग इसको इग्नोर कर देते हैं, ये सोचते हैं कि क्या फ़ायदा इस चीज़ का, फॉर्मेलिटी है तो है, डाल दिया। ऐसा नहीं करना, इसको बहुत प्यार से लिखना है। अगर आप ब्लॉगर बनना चाहते हो बहुत बड़े, तो about us page को बहुत अच्छे से लिखो, क्योंकि ये, ये बताएगा कि जो ये ब्लॉग बना रहा है वो कौन है। तो आपको इस पेज को बड़े ध्यान से लिखना है। कैसे लिखना है मैं आपको बता देता हूँ।
दोस्तों about us page बनाने के लिए आपको सेम काम करना है। यहाँ पे न्यू पेज के ऊपर आना है और न्यू पेज के ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है about us, इस तरीके से लिख देना है। और यहाँ पे हमने पहले एच टी एम एल व्यू किया हुआ था, लेकिन अब यहाँ पे कंपोज व्यू कर लेंगे। अब आपको क्या करना है, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी अपने लिए about us का जो पेज है वो लिख के रखा है, तो मैं आपको अभी पहले कॉपी पेस्ट कर देता हूँ यहाँ जो मैंने लिखा है, फिर मैं आपको बताऊँगा आपको इसे लिखना कैसे है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। इसके बाद क्या करते हैं, फॉर्मेटिंग थोड़ी सी सही कर देते हैं, स्पेसेस ज़्यादा आ रहे हैं। और ये चीज़ आपको ब्लॉगर में ध्यान रखनी है कि ये चीज़ आपको ज़रूर करनी है, फॉर्मेटिंग को ठीक ज़रूर करना है। तो यहाँ पे मैं क्या-क्या कर रहा हूँ अभी मैं आपको बताता हूँ पूरा डिटेल में। इस पेज को मैंने पब्लिश कर दिया और कंफर्म पे क्लिक कर दिया। अब ये पेज लाइव हो चुका है। अब ये लिखा कैसे वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिखा Hello friends, आपका फिटनेस कीड़ा ब्लॉग पर स्वागत है। तो आपका जो भी ब्लॉग का नाम हो आप लिख सकते हैं। मैंने अपने बारे में लिखा, मेरा नाम राहुल है, मैंने क्या एजुकेशन की है, मैंने मास्टर्स किया है कंप्यूटर में, मैंने वो लिख दिया। मुझे क्या-क्या अच्छा लगता है वो लिखना होता है, तो मैंने लिख दिया टेक्नोलॉजी, कोडिंग और फिटनेस मुझे अच्छा लगता है। आठ साल से मैं फिटनेस के जो होता है फिटनेस वगैरह, जिम वगैरह, वो मैंने काफ़ी किया। आठ साल, चार साल मैंने लगातार किए, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। तो जो जो हमारी लाइकिंग्स होती है ना, वो हमें अपने about us page में लिखनी है कि नाम क्या है, क्या क्या आपको अच्छा लगता है, आप ये ब्लॉग क्यों लिख रही हो। तो मैं ये ब्लॉग इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मुझे फिटनेस अच्छी लगती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ब्लॉगिंग के कोर्स के लिए मैंने ब्लॉग बनाया, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। और जब मैंने ब्लॉगिंग शुरू करी थी तब भी मैंने फिटनेस के ब्लॉग से ही करी थी 2009 में जब फर्स्ट टाइम ब्लॉग बनाया था। तो इसमें क्या करना है, आपको इंटरेस्ट बताना है एक पैरे के अंदर कि आपको क्या-क्या अच्छा लगता है, आपने क्या-क्या एजुकेशन ली है, जो भी चीज़ें आपने बता दी। सेकंड में आपको क्या करना है, सबसे मेन चीज़, जिस जिस कैटेगरी पे आप काम करोगे उनको बोल्ड करके यहाँ पे लिख देना है। इसका मतलब क्या है, अगर इससे रिलेटेड कोई गूगल में सर्च करेगा तो हमारा about us page भी रैंक करेगा। हमने यहाँ पे बता दिया यूज़र को कि आपको यहाँ पे क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा। तो ये सबसे अच्छी चीज़ होती है जो कि आपको यहाँ पे इंक्लूड करनी है। तो इस तरीके से आपको अपना about us page लिखना है, जिससे क्या लगे आपके बारे में कोई भी पढ़ता है आपके ब्लॉग पे तो उसको लगे आप जेन्युइन पर्सन हो।
इसके बाद जो तीसरा पेज है वो है privacy policy का पेज, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, कोई बच्चा भी बना लेगा तो आप भी बना लोगे। तो चलिए बता देता हूँ।
तो गाइस privacy policy का पेज बनाने के लिए हम दोबारा से न्यू पेज पे आएंगे। ज़्यादातर प्रोसेस सेम रहेगा, लेकिन कुछ चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं, वो मैं आपको साथ के साथ बताता जाऊंगा। यहाँ पे privacy policy लिख दिया। इसके बाद क्या करना है, गूगल पे आना है और यहाँ पे लिखना है privacy policy जनरेटर। अब यहाँ पे काफ़ी सारी वेबसाइट खुलेंगी, हमें कौन सी खोलनी है, privacy policy generator dot info, ये वेबसाइट खोलनी है आपको।
तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना जो वेबसाइट का नाम है कंपनी नेम के अंदर वो लिख देना है। दोबारा से यहाँ आपको अपनी वेबसाइट का नाम लिख देना है। उसके बाद जो हमारी वेबसाइट का यूआरएल है, यानी यहाँ से कॉपी करना है लिंक को और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे आना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, नो कर देना है और यहाँ पे येस करना है। ये हमसे पूछ रहे हैं कि आप अपनी वेबसाइट पे गूगल एडसेंस के यूज़ ऐड करोगे, तो हम कह देते हैं हाँ करेंगे। इसके अलावा ये पूछ रहा है गूगल एडसेंस की जगह किसी और कंपनी के ऐड यूज़ करोगे, तो मैं तो नहीं करूँगा। अगर आप थर्ड पार्टी के ऐप यूज़ करोगे ऐड को गूगल एडसेंस की जगह, तो आप यहाँ पे येस कर सकते हो। इसके बाद आपको नीचे आना है और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी कंट्री चुननी है, तो यहाँ पे हम इंडिया चुन लेते हैं। जिस भी स्टेट से आप इंडिया के हो वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है और उसके बाद जनरेट माई privacy policy पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ थोड़ा सा नीचे आना है, कॉपी टेक्स्ट टू क्लिपबोर्ड करना है, वापस से अपनी पोस्ट पे आना है और यहाँ पे एच टी एम एल व्यू को सेलेक्ट करना है। जो भी लिखा हुआ है उसको हटा दें, उसके बाद कंट्रोल वी कर दें, वापस से कंपोज व्यू पे आ जाएं। यहाँ पे जो सबसे ऊपर लिखा हुआ है privacy policy वाला, इसको हटा दें यहाँ से, ठीक है। हटाने के बाद यहाँ से डिलीट कर दें इसे और यहाँ पे क्या करना है, इसको आप पैराग्राफ चूज़ कर लें ताकि यहाँ से इसकी फॉर्मेटिंग हट जाए। और यहाँ पे जो लाइन लिखी हुई है इन्होंने अपना लिंक ऐड किया है, इसको यहाँ से डिलीट कर दें। डिलीट करने के बाद जस्ट आपको पब्लिश पे क्लिक करना है, कंफर्म करना है और जैसे ही आप कंफर्म करते हैं, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ आपका जो privacy policy का पेज है यहाँ पे देखिए बन के रेडी हो चुका है। कितना आसान है इसको बनाना।
इसके बाद जो हमें नेक्स्ट पेज बनाना है वो है disclaimer का। इसे बनाना भी बहुत आसान है, बच्चों का खेल है, तो चलिए देख लेते हैं।
तो दोस्तों disclaimer का पेज बनाने के लिए सबसे पहले हम ब्लॉगर में ऐड करेंगे एक पेज disclaimer का, क्योंकि न्यू पेज बनाना पड़ेगा जैसे सभी पेजेस को बना रहे हैं। तो यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं disclaimer. इसके बाद क्या करेंगे, गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे disclaimer जनरेटर। जो हमारे पास पहली वेबसाइट होगी disclaimer जनरेटर डॉट नेट, ये सबसे अच्छी साइट है, इसको ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद सेम प्रोसेस, यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना जो ब्लॉग का नेम है वो कंपनी नेम में लिख देना है। इसके बाद इसको सेम वेबसाइट नेम में कॉपी कर देना है, जो आपकी वेबसाइट का यूआरएल है उसको लेना है और उसको लेने के बाद यहाँ पे कॉपी कर देना है। बहुत आसान है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेम चीज़ आपको अपनी कंट्री यहाँ पे चुन लेनी है। तो यहाँ पे हम इंडिया चुन लेते हैं और जो भी आप स्टेट से बिलोंग करते हो वो आपको यहाँ पे चुन लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल देना है, जनरेट माई disclaimer पे क्लिक करना है और क्लिक करते ही कुछ ही सेकंड्स में बन जाएगा। आपको यहाँ पे कॉपी टेक्स्ट टू क्लिपबोर्ड करना है, उसके बाद वापस आना है, वही एच टी एम एल व्यू में जाना है, जो भी लिखा हुआ उसको डिलीट कर देना है, पेस्ट कर देना है, वापस से कंपोज व्यू में आना है। जो ऊपर की लाइन होगी पहले इसको पैराग्राफ बना दो यहाँ से सेलेक्ट करके, फिर इसको डिलीट कर दो, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं पहली ही लाइन यहाँ पे लिखी हुई है लिंक वाली, आवर disclaimer से लेके disclaimer जनरेटर तक, इसको हटा दो, हमें किसी का लिंक यहाँ पे नहीं रखना।
disclaimer बन गया है, इसको पब्लिश कर देना है, कंफर्म पे क्लिक कर देना है। वापस से यहाँ पे आ जाएंगे और चेक करेंगे कैसा लग रहा है, तो यहाँ पे एकदम परफेक्ट यहाँ पे ये लग रहा है।
इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट पेज है वो है terms and condition का। इसे भी हम एक टूल की मदद से बनाएंगे जो कि बहुत आसान है। तो चलिए बता देता हूँ।
तो गाइस सबसे पहले हम एक यहाँ पे पेज बना लेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे simple terms, T E R M S, terms हम लिखेंगे। उसके बाद गूगल पे आ जाएंगे, सर्च करेंगे जनरेट terms and condition लिखकर। जो पहली वेबसाइट होगी terms and condition generator dot com, आपको इसी को खोलना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करते हो तो गाइज यहाँ पे आपको अपनी वेबसाइट का नाम डाल देना है, दोबारा से नाम डाल देना है अपने ब्लॉग का, और उसके बाद यहाँ से अपना जो लिंक है इसको कॉपी करना है, कॉपी करके पेस्ट कर देना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो गाइज वही सेम प्रोसेस है, यहाँ पे कंट्री चुन लो, अपनी स्टेट चुन लो, ईमेल एड्रेस डाल दो यहाँ पे, और उसके बाद generate my terms and condition page पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे वही ऑप्शन आएगा कॉपी टू क्लिपबोर्ड, इसको क्लिक करना है, एच टी एम एल के व्यू पे जाना है, जो कुछ है यहाँ से डिलीट कर दो और यहाँ पे पेस्ट कर दो। वापस से कंपोज व्यू में आओ और जो पहली लाइन है इसको सेलेक्ट करो, यहाँ से पैराग्राफ चुन लो और यहाँ से इसको डिलीट कर दो। ठीक है, इस तरीके से कर देना। अब नीचे हमें देखना है इन्होंने लिंक कहाँ लगाया है। देखो यहाँ पे इन्होंने लिंक लगाया है, इस लिंक को यहाँ से सेलेक्ट करो, आवर से लेके यहाँ तक जनरेटर तक, इसको हटा देना है। हटाने के बाद जस्ट पब्लिश करना है, कंफर्म पे क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपका टर्म्स का पेज बन जाएगा। हम यहाँ से व्यू करते हैं और यहाँ पे टर्म्स का पेज आ चुका है।
तो दोस्तों ये थे हमारे पांच पेजेस। अब मैं आपको बताता हूँ इन्हें ब्लॉग पे लगाना कहाँ पे है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता होता कहाँ लगाना है और ऐसे ही कहीं भी लगा देते हैं। तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कहाँ लगाना है और ये भी बताऊंगा कहाँ नहीं लगाना। तो चलिए प्रैक्टिकली आपको बता देता हूँ।
तो गाइस जो सबसे पहली जगह है जहाँ हमें इन पेजेस को लगाना है वो है सबसे ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं about us, contact us, privacy policy. ये हमने ब्लॉगर का ये जो कोर्स शुरू किया था उसमें स्टार्टिंग में हमने बनाए थे जब ब्लॉग सेटअप किया था, लेकिन हमने इनमें लिंक नहीं डाले थे। वो कैसे डालने हैं, सबसे पहला पेज है about us. हमें क्या करना है, लेआउट पे जाना है और लेआउट पे आने के बाद जैसा कि मैंने आपको बताया था कोर्स में स्टार्टिंग में, ये जो पहला हमारा मेन्यू होता है इसको बोलते हैं टॉप मेन्यू। तो यहाँ पे टॉप मेन्यू आ रहा है, इस पे पेंसिल के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना है। सबसे पहले आ रहा है यहाँ पे about us. तो हमें क्या करना है, एक और साइड हम ब्लॉगर का डैशबोर्ड खोल लेते हैं और एक साइड हमारा ये वाला खुला रहेगा, तो हमें ईजी होगा काम करने में। पेजेस पे आएंगे, पेजेस पे आने के बाद about us का ये जो आई बनी हुई है इसके ऊपर क्लिक करेंगे, हमारा about us page खुल जाएगा। इस लिंक को कॉपी कर लेंगे ऊपर से, कॉपी करने के बाद वापस से यहाँ आएंगे, इस पेंसिल पे क्लिक करेंगे और जहाँ हमने हैश लगाया था इसकी जगह हम वो लिंक पेस्ट कर देंगे। about us का हो गया, सेम contact us का करना है, तो यहाँ पे हम अपने ब्लॉग पे आ जाएंगे, पेजेस में आएंगे, contact us के पास ये जो आई का बटन है इस पर क्लिक कर देंगे और जो पहला काम हो गया उसको बंद कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे contact us आ रहा है, तो contact us का हमने कॉपी करना है पेज। कॉपी करने के बाद वापस आना है, इस आई पेंसिल के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जहाँ हमने हैश लगाया था यहाँ लिंक पेस्ट करना है और सेव करना है। इसके बाद privacy policy का आ रहा है, सेम जाएंगे पेजेस पे, और privacy policy का देखेंगे, इस आई बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से कॉपी कर लेंगे privacy policy का लिंक। यहाँ पे वापस आएंगे, पेंसिल के बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हैश की जगह ये लगा देंगे, सेव कर देंगे। इसके बाद हमारे दो पेजेस और बचे हैं यहाँ पे, टर्म्स का और disclaimer का। तो उसके लिए क्या करेंगे, ऐड न्यू आइटम करेंगे कि एक और आइटम ऐड करना है। इसको नाम दे देते हैं हम disclaimer. Disclaimer नाम दिया, वापस से पेज पे आए। अब इसका लिंक चाहिए तो इस आई बटन पे क्लिक करेंगे, इसका लिंक कॉपी कर लेंगे, वापस से आएंगे, इसको पेस्ट कर देंगे। ना समझ आए तो दोबारा देख लेना वीडियो, बट इतना कोई समझने वाला है नहीं है, आसान है। ऐड अ न्यू आइटम पे क्लिक करेंगे। अब हमारा पेज रह गया है टर्म्स का, तो यहाँ पे टर्म्स ऐड कर लेंगे और उस पेज का लिंक लेने के लिए इस आई बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से इसका लिंक कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और सेव कर देंगे। उसके बाद लास्ट में यहाँ से सेव कर देंगे। इतना सेव करने के बाद लास्ट में एक और बटन आता है नीचे सेव का, यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे ही हम सेव पे क्लिक करेंगे, वापस से हम क्या करते हैं, अपने ब्लॉग को ओपन करके देखते हैं और यहाँ पे देखिए सारे पेजेस लग चुके हैं। तो ये जो जगह होती है सबसे परफेक्ट होती है इन पेजेस को लगाने की, और कहाँ नहीं लगाने हैं इस जगह पे। राइट साइड में बहुत सारे लोग लगा देते हैं, यहाँ नहीं लगाना, और यहाँ पे मेन कैटेगरी में लगा देते हैं, यहाँ नहीं लगाना। सबसे ऊपर लगा दो लेकिन मेन में मत लगाओ। इसकी जगह जो दूसरी है वो है लास्ट में, यहाँ भी लगा सकते हो। इसको कैसे एडिट करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि हमने जब शुरू किया था इस ब्लॉगर का कोर्स, तो कस्टमाइजेशन वाले में मैंने बताया था ये वाला जो पार्ट होता है फुटर होता है। तो फुटर कहाँ मिलेगा, सबसे लास्ट में। फुट माने क्या होता है, पैर। पैर कहाँ होता है, लास्ट में। तो फुटर वेबसाइट का कहाँ हुआ, सबसे लास्ट में, यहाँ पे मिल जाएगा आपको। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, लिंक लिस्ट जो मिल रही है इस पेंसिल पे क्लिक करना है और यहाँ पे वो आपको सारे लिंक मिल जाएंगे। सेम जैसे ऊपर किया था वैसे ही आपको नीचे कर देना है और सेव कर देना है। उसके बाद क्या होगा, ये लिंक सारे यहाँ पे भी अपडेट हो जाएंगे।
तो गाइज ये थी हमारी ब्लॉगर के ब्लॉग का सेवन्थ पार्ट। आपका कोई डाउट रह गया हो या फिर आपने जो पिछली छह वीडियो करी उसमें कोई डाउट रह गया हो तो प्लीज़ क्लियर कर लेना, नहीं तो आगे हम बहुत आगे बढ़ जाएंगे, बाद में आपके लिए मुश्किल हो जाएगी समझना। तो जो भी डाउट हो कमेंट कर देना, मैं हेल्प कर दूंगा। और जब तक अगली वीडियो आती है इन सभी चीज़ों को कर लेना, मेहनत करनी मत छोड़ना। कोई दिक्कत आ रही हो अपने मन को डीमोटिवेट मत करना कि यार नहीं हो रहा, ये समस्या आ रही है। कोई दिक्कत नहीं है, उस चीज़ का सॉल्यूशन निकालना, ना मिले मेरे पास आना, मैं कोशिश करूंगा आपकी हेल्प करने की। और मेहनत करते रहना, मैं वादा करता हूं सक्सेस जरूर मिलेगी अगर हार नहीं मानोगे। मिलता हूं आपसे अगले पार्ट में, तब तक के लिए मेहनत करते रहो। Bye bye.